मैं आक्षिप नहीं करता हूं मगर डॉक्टर को पूछो अपने वहां आने वाले मरीज में मरीज का दर्शन होता है कि गरहक का दर्शन होता है अपने वहां आने वाले मरीज को डॉक्टर मरीज की तरह से देखेगे कि गरहक की तरह से देखेंगे मरीज नमबर दो में दिखाए पड़ता है घराक नमबरे में एक में दिखाए पड़ता है इसलिए चाहे वो दबाई करता है मगर बात तो आखिर आती है मैटल की पैसा उनसे कितना मिलता है मैं रिपीट करना चाहूंगा आउट पुट में आपको सिर्फ और सिर्फ मेंटल चाहिए तो मान लेना हमारी मेंटल मेंटालीटी है नमबर दो कैटल मेंटालीटी चाहे वो मच्छर हो चाहे खटमर हो चाहे गद्दा हो चाहे कुता हो चाहे गाय हो चाहे बेल हो वो कहीं भी जाएगा उनको बस कैटल माने खाने की मानसिक्ता पांच इंद्रिय के विशे की मानसिक्ता जाना है संकेश और मगरिक चेक करना है कि भुजन साला की विवस्ता कैसी धर्मा साला की विवस्ता कैसी मच्छर तो नहीं काटेंगे गुर्दी के प्रवेचन में जाएंगे मगर बेटनी की विवस्ता तो मिलेगी कि नहीं यह है केटल मेंटालिटी जिनकी बरतक हमने किस मेंटालिटी में हमारा जिवन खतम हो चुका है वो एक बार चेक कर लेना नमबर तीन बेटल मेंटालिटी कई से भी रिलेशन करेगा वो रिलेशन में बेटल आते ही रहेगा संगर्श बेटल मेंटालिटी डेट मिन्स लड़ाई का संगर्श का विक्रक का मानस अब मंदिर में जाओ तो भी उसको स्थान समय अनिल डिश्टर्ब नहीं करता है आँखों की शरम नहीं परवादीन आज परिशन के समय के बीच में मुझे संगर्श नहीं करना चीए मगर वो दिन भी वो किसी के साथ जगड के रहेगा पाली ताना के प्रभू के मंदिर में वो लाइन में खड़ा और पीछे बना सायद आ गया गया तो भाव भी उसको गाली देने में कोई शरम नहीं रहेगी अपने पिता जी के साथ और अपनी मा के साथ गुरु भगवन के साथ सज्जन के साथ संत के साथ कहीं भी जाएगा बस वो ये की कहेगा मुझे लड़ने का एक सौक है सच बो हमारी ये भगवान मावीर की बाद इसलिए करना जादो भगवान इस तेन मेंटालिसिते उपर उठ गए थे न मेटल मेंटालिटी न केटल मेंटालिटी न कहीं बैटल मेंटालिटी 24 तिरतंगरम ने सबसे ज़्यादा भव भगवान मावीर के 27 सबसे ज़्यादा तपस चलिया बगवान मावीर के नम पर और सबसे ज़्यादा परीशा और उपसर बगवान मावीर पर बगवान इन तिन और यदी में सज्जन, संत और परमात्मा के मार पर चलना चाहता हूँ इस तीन मेंटाली से मुझे उपर उठना पड़ेगा इसके पास ही आएगी, याद कर लो पका, सेटल मेंटालीटी उनके पास आएगी जिसके नजर में राइट और रोंग नहों करके गुड़ और बेट रहेगा, वो ही सेटल मेंटालीटी पर आएगा अब इनका उसर करना है दुका लेना, परिवार में खहीं भी राइट और रोंगाता है, मैं सचाओं, मैं सची हूँ मैं क्यों जूगू, सामने वाले के परती, गुर्देव, मेरा अपराद उसमें क्या है आप बोलते हैं कि इनके च्रण में जाकर के शमा मग लो, गुर्देव, आप मांते हैं कि मैं जूटी हूँ, या मैं जूटा हूँ यदि मैं सही हूँ तो सामने वाले के च्रण में क्यों जूगूँगा, सच और जूट के बीच में जो उलसता रहता है, वो हमेश के लिए बेटल मेंटारीटी में रहेगा और good and bad के बिच में जो जुमता रहता है वो हमेशा settlement के लिए तेया रहेगा Any question from you? मैं आपको एक जब भी आपको मन में लगता है गुरुदे, मैं सच हूँ फिर क्यूं जुग जाऊँ आप एक बार भगवान मावीर को आख के सामने रखना बगवान कहां चुठे थे साड़े बार साल तक के सादना जिनमे बगवान मावीर कहीं एक जगह गलती से भी बगवान चूक नहीं पाए एक जगह भी नहीं साथ बो मैं आपको पुदना चाहँ दो हमेरे जिवन सेटल और मेटल के बीच में चलता है मान लो मेटल और केटल से अंबार आ गए बगवान मावीर को पाने बाला बैटल मेंटालिटी बाला प्रभू के मार से बहुत दूर रहेगा सेटल मेंटालिटी बाला ही नजदिक जा पाएगा आप मुझे बताओ हमारी मानसित्ता बिते हुए चितने भी साल गए उसमें हमने क्या किया सेटल और बैटल कहीं किसी के साथ हम तनाव में आ गए और बाचित में आ गए एग्रेसिव मानस बन गया एवरेज हमारी मानसित्ता क्या लिए ये चार बात करके मैं और चार बात करना चाहता हूँ मगर पहले ये concept लिए करना चाहता हूं battle mentality वालो को ही मावीर जमेगा settle mentality वाले को ही मावीर जमेगा तीन mentality वाला मावीर से दूर रहेगा metal, kettle और battle mentality वाला वो रदे से मावीर से कभी जूड नहीं पाएगा वो हम इसके लिए दूर ही रहेगा मावीर तारा मारत थी हमें लाखो योजन दूर भगवान आपके मारत से हम तो लगता कि लाखो योजन दूर है कहा हमारी तो मानसिकता भी नहीं बनती है दो बात भगवान की फिवर में थी मन में दो बात वो भगमान थे वो बात छोड़ दो मगर दो बात प्रभू की फिवर में दीख तो पुण्य प्रभू की फिवर में था और प्रेम प्रभू की फिवर में था दोनो सारे जगत में जगत के जिवों में किसी के पाद जो पुन्य नहीं था वो प्रेम प्रभू के पास था हाइट पे पुन्य और मेरे गुर्देव भोन बानु सुरी सुरी मारद ने नौपद्धी एक स्तुती लिखिये उसमें प्रथम लाइने स्री अरियन्तो सकल ही तदा उच्च पुन्यों पकारा क्लाइमेक्स पर पुन्य परमात्मा का सारे जगत के जिवों के प्रती प्रेम परमात्मा का टॉप और सारे जगत के जिवों से प्रेम पुन्य परमात्मा का टॉप मैं बोलता हूँ पुन्य और प्रेम दोनों सिकर पे फिर भी भगवान ने जुकनी की मेंटालिटी बना दी थी ना हमारा पुन्य इतना जबर्दस्त है ना हमारा प्रेम जबर्दस्त है और फिर बैटल के लिए गुमते फिरते रहते सच बलो कौम भगवान मावीर के मान पर नवास तमी इस तन पर कौम आएंगे